Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे मैं खुशी-खुशी अपनी मम्मी का काम में हाथ बटाती हूँ, वो खुशी-खुशी अपनी ज़िंदगी बिता रही है, हम आज खुशी-खुशी सबके लिए मिठाई लेकर आएंगे, उन्होंने खुशी-खुशी हमें अपने घर बुलाया है। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम बोलते हैं कि हमने कोई काम बड़ी खुशी-खुशी किया था, करते हैं या करेंगे, इनको english में बोलने के लिए gladly, happily या merrily, इन तीनों में से आप किसी भी एक वर्ड का यूज़ कर सकते हैं। तीनों का ही मतलब होता है खुशी से या खुशी-खुशी। इनको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देख लेते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट के बाद अगर हेल्पिंग वर्ब है तो वो आएगी, जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग होगी, जैसे कि is, am, are, was, were, will, do, does, has, have. Helping verb के बाद gladly, happily या merrily, इन तीनों में से आपको जो भी अच्छा लगे या जो भी आपको याद रहे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तीनों ही सही हैं और तीनों का ही मतलब एक है। इसके बाद मेन वर्ब आती है जो कि टेंस के अकॉर्डिंग किसी भी फॉर्म में हो सकती है। उसके बाद ऑब्जेक्ट आता है और ऑब्जेक्ट के बाद अदर वर्ड्स अगर बचते हैं तो। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। उन्होंने खुशी-खुशी हमें अपने घर बुलाया है। They have happily invited us to their home या they have gladly invited us to their home या they have merrily invited us to their home. इस सेंटेंस में देखिए रूल के अकॉर्डिंग हमने स्टार्टिंग की है सब्जेक्ट से, जो कि इस सेंटेंस में है दे। सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आ गई है हैव। इसके बाद happily, gladly या merrily, इन तीनों में से जो भी आपको अच्छा लगे आप उसको यूज कर सकते हैं। इसके बाद हमारे सेंटेंस की मेन वर्ब आई है इनवाइटेड। इनवाइटेड के बाद अस आया है। अस इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है और उसके बाद टू their home आ गया है और हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया है। मैं खुशी-खुशी अपनी मम्मी की उनके काम में मदद करती हूँ। I happily help my mother in her work या I gladly help my mother in her work या I merrily help my mother in her work. उसने खुशी-खुशी मुझे अपनी घड़ी दे दी। She happily gave me her watch. She happily gave me her watch. हम खुशी-खुशी सबके लिए मिठाई लेकर आएंगे। We will merrily bring sweets for everyone. We will merrily bring sweets for everyone. वो खुशी-खुशी अपनी ज़िंदगी बिता रही है। She is happily spending her life. She is happily spending her life. वो सबसे खुशी-खुशी मिलता है। He gladly meets everyone. He gladly meets everyone. वो खुशी-खुशी तुमसे शादी करने के लिए तैयार हो गई। She happily got ready to marry you. She happily got ready to marry you. मैं खुशी-खुशी आपको पढ़ाऊंगी। I will gladly teach you. I will gladly teach you. क्या तुम खुशी-खुशी वहाँ जा रहे हो? Are you happily going there?
Are you happily going there. अब एक सेंटेंस आपके लिए, मैं खुशी-खुशी आपका यूट्यूब चैनल देखता हूँ। इसको हम english में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।